Everyone, very good evening to all of you. आप सभी का EXAM HUNT में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी और कैसे चल रही है आप सभी की तैयारी? और आज हम फिर से जुड़े हैं पाषाण काल के बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदुओं के साथ। पिछली कक्षा में भी हमने इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस किए थे, अब आज भी हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को डिस्कस करेंगे। तो चलिए हम सबसे पहले ये देखते हैं कि पिछली कक्षा में हमने क्या-क्या डिस्कस किया था। तो हमने पढ़ा था प्रागैतिहासिक काल, आदि ऐतिहासिक काल, ऐतिहासिक काल और भी कुछ महत्वपूर्ण बिंदुएं थे जैसे प्रागैतिहासिक काल के अंतर्गत पाषाणकालीन सभ्यता। फिर हमने पढ़ा था सर्वप्रथम अठारह में भारत में पाषाणकालीन सभ्यता का अनुसंधान प्रारंभ हुआ था। और भी हमने पढ़ा था कि ये पाषाण युगीन संस्कृति को कितने भागों में बांटा गया था, तो इसको तीन भागों में बांटा गया था। और इसके आगे भी हमने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को पढ़ा था। अब हम आगे के पॉइंट्स को अब डिस्कस करेंगे और इससे हम बहुत जानकारियाँ लेंगे। तो चलिए हम आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो आज हम सबसे पहले बेलन घाटी के बारे में देखेंगे कि बेलन घाटी में इलाहाबाद विश्वविद्यालय के जी आर शर्मा के निर्देशन में अनुसंधान किया गया था और पूर्व पुरा पाषाण काल से संबंधित यहाँ चौवालीस पुरास्थल प्राप्त हुए थे। तो अगर आपसे पूछा जाए कि पूर्व पुरा पाषाण काल से संबंधित चौवालीस पुरास्थल कहाँ से प्राप्त किए गए थे, तो आपका जवाब होगा बेलन घाटी से। और ठीक है, और उपकरणों के अतिरिक्त बेलन के लोधा नाला क्षेत्र से इस काल की अस्थि निर्मित मातृ देवी की एक प्रतिमा मिली है जो संप्रति कौशाम्बी संग्रहालय में सुरक्षित है। अगर आपसे पूछा जाए दोस्तों कि मातृ देवी की प्रतिमा कहाँ से प्राप्त की गई थी, तो आपका आंसर होगा बेलन के लोधा नाला क्षेत्र से। और इसे अभी कहाँ पर सुरक्षित रखा गया है, तो कौशाम्बी संग्रहालय में सुरक्षित रखा गया है। अब हम पढ़ेंगे फलक संस्कृति के बारे में। तो फलकों की अधिकता के कारण मध्य पुरा पाषाण काल को फलक संस्कृति की काल भी कहा जाता है। ठीक है, उपकरणों का निर्माण क्वार्टजाइट पत्थरों से किया गया है। आप यहाँ देख सकते हैं, ये जो यहाँ पे पत्थर का पिक लगा हुआ है, ये पत्थर क्वार्टजाइट पत्थर के पिक है। पाषाणकालीन मानव जीवन का पूर्णता जीवन क्या था, प्राकृतिक था। और वो लोग किस पे निर्भर थे, तो वो लोग शिकार पर निर्भर थे। और भोजन में क्या खाते थे, तो मांस और कंदमूल खाते थे। और अग्नि का प्रयोग करना इन्हें नहीं आता था। इस वक्त के जो लोग थे, पूरा पाषाणकालीन जो मानव थे, उन्हें आग का प्रयोग करना नहीं आता था। इसकी वजह से वो क्या करते थे, तो मांस को कच्चा ही खाते थे। उन्हें पकाने की कोई भी प्रक्रिया नहीं मालूम थी, क्योंकि वो अग्नि का प्रयोग ही नहीं करते थे, तो उन्हें पकाना कैसे आता। इसी के वजह से इस काल में अग्नि का प्रयोग नहीं किया गया था। मानव शिकारी एवं खाद्य संग्राहक था। ये जो मानव थे वो शिकारी थे और खाद्य संग्राहक थे। वो अपने जंगल के हर प्रकार के वनस्पति से बहुत ही ज़्यादा अच्छे से जानकार थे। वो उन्हें समझते थे कि इसमें से कौन सा खाना है, कौन सा नहीं खाना है। और उन्हें पशुपालन तथा कृषि का ज्ञान नहीं था, क्योंकि ये जो पूरा पाषाण कालीन सभ्यता जब थी उस टाइम पशुपालन के लिए कुछ नहीं था, ना ही उन्हें कृषि का कोई ज्ञान था। ठीक है, अब है भारत में मध्य पाषाण काल की जानकारी सर्वप्रथम अठारह सौ सड़सठ में हुई, जब सी एल क्लाइव ने विंध्य क्षेत्र से लघु पाषाण उपकरण का खोज निकाला था। मीन्स ये जो सी एल क्लाइव हैं ये क्या किए थे, तो लघु पाषाण उपकरण खोज निकाले थे, यानी माइक्रोलिथ्स को खोज निकाला था। और कब खोज निकाला था, तो मध्य पाषाण काल में, और कब, तो अठारह सौ सड़सठ में, ठीक है। अब हम देखते हैं इसके आगे। मध्य पाषाण काल के विशिष्ट औजार सूक्ष्म पाषाण या पत्थर के बहुत छोटे-छोटे औजार हैं, ठीक है। भारत के मानव अस्थि पंजर सर्वप्रथम मध्य पाषाण काल से ही प्राप्त होने लगा था। मीन्स ये जो अस्थि के पंजर हैं ये सबसे पहले कहाँ कब मिला, तो मध्य पाषाण काल में मिला। और गुजरात स्थित लंघनाज सबसे महत्वपूर्ण पुरास्थल है। यहाँ से लघु पाषाण उपकरण के अतिरिक्त पशुओं की हड्डी, कब्रिस्तान और कुछ मिट्टी के बर्तन भी प्राप्त हुए हैं और यहाँ से चौदह मानव कंकाल भी मिले हैं, ठीक है। मध्य पाषाण काली मदहा, महदहा कहाँ है फ्रेंड्स, तो प्रतापगढ़ में। और प्रतापगढ़ कहाँ है, तो ये उत्तर प्रदेश में है। और यहाँ से क्या मिला, तो यहाँ से हड्डी व सींग के निर्मित उपकरण प्राप्त हुए हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि महदहा कहाँ है, तो आप बताएंगे प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश में, ठीक है। अब बढ़ते हैं हम आगे की ओर। तो हमारा आगे का जो महत्वपूर्ण बिंदु है उस पर हम चर्चा कर रहे हैं। तो जी आर शर्मा ने महदहा के तीन क्षेत्रों का उल्लेख किया है, जो झील क्षेत्र, बुच्चड़खाना संकुल क्षेत्र व कब्रिस्तान निवास क्षेत्र में बांटा था। मीन्स इन्हें जी आर शर्मा ने क्या किया था, तो महदहा को तीन क्षेत्रों में विभाजित किया था। एक क्षेत्र था झील क्षेत्र और दूसरा बुच्चड़खाना क्षेत्र और तीसरा क्षेत्र था कब्रिस्तान। जयनारायण पांडे द्वारा लिखित पुस्तक पुरातत्व विमर्श में महदहा, सराय नाहर राय एवं दमदमा तीनों ही स्थलों से हड्डी के उपकरण एवं आभूषण पाए जाने का उल्लेख है। अगर आपसे पूछा जाए कि महदहा, सराय नाहर राय और दमदमा तीनों ही स्थलों से हड्डी के उपकरण आभूषण पाए जाने का उल्लेख किस पुस्तक में है, तो आप बताएंगे पुरातत्व विमर्श नामक पुस्तक में है। और इस पुस्तक को किसने लिखा, तो आपका आंसर होगा डॉक्टर जयनारायण पांडे ने, ठीक है। दमदमा में किए गए उत्खनन के फलस्वरूप पश्चिमी तथा मध्यवर्ती क्षेत्रों से कुल मिलाकर इकतालीस मानव शवाधान प्राप्त हुए थे। और सराय नाहर राय से ऐसी समाधि मिली जिसमें चार मानव कंकाल एक साथ दफनाए गए थे। और यहाँ की कब्रें समाधियां आवास क्षेत्र के अंदर स्थित थी। कब्र छिछली तथा अंडाकार थी। तो फ्रेंड्स ये सारे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिसको आपको जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी था, क्योंकि इससे क्वेश्चंस बनते हैं और एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको देखने को मिलते ही हैं। तो पशुपालन का प्रारंभ कब हुआ, अब हम इसके बारे में जानेंगे। तो पशुपालन का प्रारंभ सबसे पहले कब हुआ, तो मध्य पाषाण काल में हुआ।
पशुपालन के साक्ष्य भारत में आदमगढ़, होशंगाबाद, मध्य प्रदेश तथा बागोर जो भीलवाड़ा राजस्थान में है वहां से प्राप्त हुआ है। मध्य पाषाण काल के मानव शिकार करके, मछली पकड़ के और खाद्य वस्तुओं का संग्रह करके पेट भरते थे। मीन्स यहाँ मध्य पाषाण काल में जो मनुष्य थे उन्हें शिकार करना आता था, मछलियों को पकड़ना वो जानते थे और खाद्य वस्तुओं को संग्रह कर पेट भरते थे। मीन्स वो खाने को इकट्ठा करके कुछ दिनों के लिए रखते थे और उससे अपना पेट भरते थे। मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित भीमबेटका प्रागैतिहासिक शैल चित्रकला का श्रेष्ठ उदाहरण है। तो फ्रेंड्स आप यहाँ देख सकते हैं ये शैल चित्रकला है जो कहाँ मिला है, भीमबेटका में। भीमबेटका का जो शैल चित्रकला है वो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि इससे इससे क्वेश्चन बिल्कुल पूछा जाता है और हर एग्जाम में पूछा जाता है। भारत में यहीं से युक्त सर्वाधिक 500 शिलाश्रय मिले हैं। यूनेस्को ने भीमबेटका शैल चित्रों को विश्व विरासत सूची में सम्मिलित किया है। मैंने बोला था ना फ्रेंड्स अभी कि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप यहाँ से भी इसे समझ सकते हैं कि यूनेस्को ने भीमबेटका शैल चित्रों को विश्व विरासत सूची में, जो विश्व की विरासत सूची है उसमें सम्मिलित किया गया, यानी ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इन सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को आप अच्छे से ध्यान रखिएगा। फ्रेंड्स आज के क्लास में इतने ही महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा करना था, अब बाकी के महत्वपूर्ण बिंदुओं पर हम अगले क्लास में चर्चा करेंगे। तो अगर आप नए लर्नर्स हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, इससे आपको आगे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पर मिल जाएगी। और अगर आप हमारे सोशल मीडिया हैंडल से नहीं जुड़े हैं तो उसके लिए आप हमारे टेलीग्राम, फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कर सकते हैं। इसको फॉलो करने के लिए इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दी गई है और यहाँ से आप डायरेक्ट यहाँ से जुड़ सकते हैं। और क्लास की पीडीएफ भी आपको ये टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करा दी जाती है। हैंड रिटन नोट्स के लिए आप फेसबुक और इंस्टाग्राम को भी फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो thank you friends, thank you for watching.